हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं नवीन भाटी, आपका मैथ टीचर, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel o2ndigitaleducation में। बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 10th क्लास का मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर 1, वास्तविक संख्याएं, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं रियल नंबर। तो बच्चों, आज की जो हम क्लास करने जा रहे हैं वो 2025 की बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आप सभी इस वीडियो को पूरे ध्यान से और शांत मन से देखें, और आप सभी को यदि ये वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, और अपने मिलने वाले जो भी स्टूडेंट है, जो भी आपके दोस्त हो, रिलेशन में हो, उनको सभी को ये शेयर करें। ठीक है बच्चों, बिना समय गवाए हम स्टार्ट करते हैं रियल नंबर। रियल नंबर जिसको हिंदी में बोलते हैं वास्तविक संख्याएं। ठीक है, अब बच्चों देखिए, इसमें एक थ्योरम है, इसे पढ़ाने से पहले मैं आपको रियल नंबर के बारे में कुछ बताता हूं। ठीक है, रियल नंबर बताने से पहले आप यदि हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो नंबर सिस्टम के लिए हमने पहले भी दो वीडियो बना चुके हैं हम नंबर सिस्टम। अब इसे मैं पूरा डीपली आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि इसके लिए मैंने ऑलरेडी पहले से ही दो वीडियो बना दी गई है। ठीक है, उसमें मैंने पूरा डीपली नंबर सिस्टम बताया है। बस मैं अब आपको यह बताने वाला हूं कि जो हमारी चैप्टर का नाम है, चैप्टर का जो हमारा नाम है क्या है, वास्तविक संख्याएं। वास्तविक संख्याएं, जिसको क्या बोलते हैं, रियल नंबर। रियल नंबर इसको हम आर से डिनोट करते हैं। किससे? आर से। तो रियल नंबर का, रियल नंबर का जो सेट होता है इसको किससे डिनोट किया जाता है, आर से। तो हमने नंबर सिस्टम में आपको बताया था ये जो आर है वास्तविक संख्या, ये हमारा दो जगह ब्रेक होता है। फर्स्ट परिमेय संख्या, परिमेय संख्या, ठीक है, संख्याएं नोट कर लेना। दूसरा होता है अपरिमेय, अपरिमेय। तो अपरिमेय का केस भी मैंने वहां पे बताया था आपको कि कोई भी नंबर हमारा अंडर रूट में हो, पाई में हो, या दशमलव के बाद के ऐसे नंबर जिनमें डिजिट कभी कुछ कभी कुछ मतलब रिपीटेशन ना हो और कभी खत्म ना हो, इस टाइप के नंबर क्या होते हैं हमारे बच्चों? अपरिमेय। बिल्कुल धीरे धीरे आराम से समझना है। तो अपरिमेय संख्या हमारी इस टाइप की थी और जो हमारी संख्या अपरिमेय होती है वो परिमेय नहीं होती। जो संख्या हमारी परिमेय होती है वो अपरिमेय नहीं होती, जो अपरिमेय वो परिमेय नहीं होती। मतलब कहने का ये है, ये एक दूसरे के क्या होती है? कॉम्प्लीमेंट। तो इस अपरिमेय सॉरी परिमेय संख्या जो हमारी होती है इसे क्यू क्यू से डिनोट किया जाता है और ये किस फॉर्मेट में होती है? पी अपॉन क्यू, जहां पे क्यू नॉट इक्वल टू क्या होता है? जीरो, और पी एंड क्यू दोनों जो हमारे होते हैं वो क्या किससे बिलोंग करते हैं? हमारे इंटीजर आई से। किससे बिलोंग करते हैं? इंटीजर। इंटीजर का मतलब क्या होता है? पूर्णांक। क्या होता है? पूर्णांक। ठीक है। और बच्चों ये जो होता है अपरिमेय, अभी आपको बताया कि परिमेय और अपरिमेय संख्या एक दूसरे के क्या होती है? कॉम्प्लीमेंट। तो इसको हम इसको जो डिनोट किया जाता है क्यू सी, सी का मतलब क्या हो गया? कॉम्प्लीमेंट। क्यू परिमेय और क्यू सी अपरिमेय। ठीक है। अब यहां अपरिमेय संख्या से आगे कोई संख्या नहीं बनती। ठीक है, लेकिन हमारा जो परिमेय होता है, क्या होता है ये? परिमेय। इस ये जो परिमेय होता है ये हमारा तीन जगह ब्रेक होता है। नंबर एक प्राकृतिक, नंबर एक प्राकृतिक, ठीक है बच्चों। दूसरा हमारा होता है पूर्ण संख्याएं, तीसरा होता है पूर्णांक। क्या होता है? पूर्णांक। पूर्णांक इसको हम बोलते हैं नेचुरल नंबर, इसको हम बोलते हैं वुल नंबर और इसको बोलते हैं हम इंटीजर। ठीक है। अब यहां तक की जो संख्या है ये हमने आपको नंबर सिस्टम के कॉन्सेप्ट में आपको समझा दिया था। अब बात करते हैं, हमारे चैप्टर का नाम ही क्या है? वास्तविक संख्याएं। तो वास्तविक संख्या में हमें क्या करना है, हमें ये जितनी भी संख्या मैंने आपके सामने लिखी है ये सभी हमें इस चैप्टर में पढ़नी है। ये बात समझ में आई नहीं आई बच्चों? नहीं आई तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, क्योंकि चैप्टर का नाम ही बच्चों क्या है? वास्तविक संख्याएं। ठीक है, तो वास्तविक संख्याओं से ही हमारी ये सारी संख्याएं निकलती है। अब बात करते हैं आगे।
तो वास्तविक संख्या का जो आपका चैप्टर है, सबसे पहला जो आपकी एनसीईआरटी का पहली जो एक्सरसाइज है, जो पुराने सिलेबस में थी, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, जो अब के सिलेबस में है नहीं तो हम उसे अभी नहीं करा रहे। यदि कोई और बोर्ड का बच्चा, UP board, CBSE board से अलावा कोई और बोर्ड का बच्चा हो, यदि हमारे चैनल से जुड़ा हुआ हो, तो वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के भेज देना कि सर हमें ये चैप्टर मतलब ये एक्सरसाइज पढ़नी है यूक्लिड विभाजन, तो मैं उसे करा दूंगा। वरना हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट से, जो हमारे सिलेबस में है। तो हमारे सिलेबस में जो एक्सरसाइज है उसमें सबसे पहली प्रमेय आती है fundamental theorem of arithmetic, fundamental theorem of arithmetic, जिसे हिंदी में बोलते हैं अंकगणित की आधारभूत प्रमेय। अब ये जब प्रमेय होती क्या है, ये आपने सिक्स सेवन एट्थ में भी देखा है इसको। अब क्या होती है, प्रत्येक भाज्य, प्रत्येक भाज्य, भाज्य क्या होता है, कंपोजिट, जिसके दो से अधिक क्या हो, गुणनखंड या फैक्टर, उसको हम क्या बोलते हैं, भाज्य। तो प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य मतलब प्राइम, अभाज्य मतलब प्राइम संख्याओं के गुणनफल के रूप में व्यक्त, व्यक्त करने को क्या बोलते हैं, गुणनखंडित किया जा सकता है, तथा यह गुणनखंडन अद्वितीय, अद्वितीय का मतलब यूनिक, मतलब जो भी आप संख्या का ज-, कोई भी आपको कैसी संख्या दी रहेगी, अभाज्य, उसके यदि आप फैक्टर करते हो, क्या करते हो, फैक्टर, और वो फैक्टर कैसे होने चाहिए, अभाज्य, और उनको आप किसमें लिखते हो, गुणा में, मल्टीपल में, तो उनका जो क्रम बनेगा वो कैसा होगा, अद्वितीय। अद्वितीय का मतलब यूनिक, मतलब जो एक बार बन गया वो ही रहेगा, उसका दूसरा कोई क्रम नहीं बन सकता, दूसरा क्रम नहीं बन सकता। एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करें, जैसे कि हमारे पास में अभाज्य संख्या हम लेते हैं 24, कितना, 24, 24। अब 24 के हमें क्या निकालने हैं, अभाज्य, अभाज्य फैक्टर क्या निकालने हैं, अभाज्य। तो 24 को जब आप अभाज्य, 24 के अभाज्य फैक्टर निकालते हैं तो कैसे निकाला जाता है, 2। अब आधे बच्चे क्या करते हैं, जैसे 24 है तो 2 से ना काट के सीधा 4 से काट देते हैं, बट 4 हमारा अभाज्य संख्या नहीं होती, वो कैसी होती है बच्चों, कैसी होती है, भाज्य। तो हमें जब भी इस टाइप के नंबर काटने तो आपको 2, 3, 5, 7, 11, 13 इस तरीका से आपको ये डिवाइड करने हैं, क्योंकि यही संख्या हमारी क्या होती है, अभाज्य संख्या। अब यहाँ पे देखिए 24 के जो फैक्टर आए वो आए हैं two into two into two into कितना आया, 3।
अब आपकी प्रमेय भी यही कह रही है, क्या इस तरीका से फैक्टर करने फैक्टर करना आपने सीखा नहीं है? सिक्स सेवन एट्थ क्लास में भी आपने सीखे ही हैं इस टाइप से, और करे भी हैं बहुत सारे क्वेश्चन। तो इसी को हम क्या बोलते हैं? फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, अंकगणित की आधारभूत प्रमेय। तो ये कभी एग्जाम में तो पूछी नहीं गई और एग्जाम के पर्पज से भी ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी आ जाए तो आपको लिख देना है कि कोई भी प्राकृतिक, कोई भी हमारी भाज्य संख्या या प्रत्येक भाज्य संख्या, ठीक है, प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है तथा यह गुणनखंडन अद्वितीय, अद्वितीय का मतलब यूनिक। अब यूनिक का मतलब क्या है? इसमें क्रम का कोई बच्चों महत्व नहीं होता। अब इसे आगे पीछे कैसे भी लिख लीजिए, पहले थ्री लिख लीजिए, फिर two into two into two, तब भी तो वही बात है। तो इसका मतलब आप इसका क्रम का इसमें कोई महत्व नहीं, क्रम आगे पीछे कर लीजिए, लेकिन जो इसका आ, क्या नाम है, गुणन खंडन आएगा, गुणनफल आएगा, वो क्या रहेगा? सेम, हर उसमें सेम संख्या आपको दिखेंगी। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो, दो टू फिर थ्री लिख दिया और फिर एक दो को बाद में लिख दिया। अब आप देखिए यहाँ पे जो आपके अभाज्य गुणनखंड है वो सेम ही तो रहेंगे, इसमें क्रम का कोई महत्व नहीं है, इसलिए ये वर्ड आता है कैसा है ये? यूनिक होता है। कैसा होता है बच्चों? यूनिक। तो अब इस प्रमेय में आपको कोई दिक्कत हो तो बताइए। तो गणित की, गणित अंकगणित की आधारभूत प्रमेय, ठीक है, कुछ नहीं है, बस कोई भी अभाज्य संख्या दी रहेगी आपको उसको क्या बनाना, क्या करने हैं, अभाज्य फैक्टर के गुणनफल के रूप में लिख देना है। देख लीजिए अब, या कोई और एग्जाम्पल लो, जैसे एट ले लिया, एट को two into two into two और टू की पावर क्या लिख दोगे, थ्री। ऐसे ही यहाँ पे टू कितनी बार आया, थ्री, तो इसको भी आप लिख सकते हो टू की पावर थ्री इंटू थ्री। तो इसे हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं बच्चों, अंकगणित की आधारभूत प्रमेय। ठीक है, तो पहली एक्सरसाइज में इसी के क्वेश्चन है आपके। नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट हम बात करें एचसीएफ। किसकी बात करें, एचसीएफ। अब आप कह रहे होगे सर टेंथ क्लास में आगे हमको एचसीएफ बता रहे हो, यही सोच रहे होगे आप, लेकिन एचसीएफ आपने जिस हिसाब से पढ़े या निकाले आपने, वो अच्छी बात है, एचसीएफ उससे भी निकलेंगे, लेकिन जो मैंने आपको लिखा है इस पे ध्यान देना। कभी-कभी क्या होता है, क्वेश्चन थोड़ा सा हार्ड बना देता है, तब आपकी ये डेफिनेशन ही काम आती है, वरना वहां पे समय आप खराब कर दोगे। तो एचसीएफ क्या होता है कि यदि आपके पास में दो या दो से अधिक कोई भी संख्या दी रहेंगी तो संख्याओं में प्रत्येक उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ का मतलब क्या हो गया, कॉमन। क्या हो गया बच्चों, कॉमन।
कॉमन जो दोनों में कॉमन हो, ठीक है। तो उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ को क्या बोलते हैं? कॉमन। अभाज्य, अभाज्य अभी बताया था आपको, अभाज्य जो संख्या स्वयं से और खुद से कटे, या वह संख्या जिसके केवल और केवल कितने गुणनखंड हो, दो, उसको हम क्या बोलते हैं? अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य, ठीक है। तो अभाज्य गुणनखंडों की जितने भी आप जैसे जो संख्या दी रहेंगे उनमें से उभयनिष्ठ जो कॉमन होंगे अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात का गुणनफल, सबसे छोटी जो घात का गुणन गुणनफल है उसको हम क्या बोलते हैं? एचसीएफ। अब देखिए एक एग्जाम्पल से मैं समझाता हूं, आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। जैसे मैं बात करता हूं ट्वेल्व एंड सिक्सटीन, बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लिया है। अब इसका हमें क्या निकालना है? एचसीएफ। सभी निकाल लोगे, सभी निकाल लोगे, फिफ्थ सिक्स क्लास में भी बच्चे जो पढ़ते हैं वो भी निकाल लेंगे, लेकिन हमें इस जो डेफिनेशन जो लिखी हुई है इसके द्वारा निकालना है, ताकि कोई भी हार्ड से हार्ड क्वेश्चन आ जाए हमें कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, इसलिए आपको इस मेथड से समझाया जा रहा है। अभी जब ये एक्सरसाइज के क्वेश्चन होंगे तब मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाऊँगा, तब देखना इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, इसलिए इसे वैसे ही ना लेकर थोड़ा सा डीपली समझिए। तो यहाँ पे 12 और 16 के आपको क्या निकालना है? एचसीएफ। तो यहाँ पे देखिए 12 के फैक्टर सभी को आते होंगे, टू इंटू टू इंटू कितना आ गया बच्चों? Three, two into two into three. इसके बाद में 16 के two into two into two into two into two, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह। इसका मतलब क्या है? दो कितनी बार आया? दो बार। तो टू की पावर बच्चों कितना हो गया? टू इंटू कितना आ गया? थ्री। यहां पे टू की पावर कितना आ गया? फोर। और कोई यहां पे कोई फैक्टर नहीं है, ओनली टू है। टू की पावर कितना आ गया? फोर। अब यहां पे आपको निकालना है बच्चों एचसीएफ। क्या निकालना है? एचसीएफ। अब एचसीएफ में मैंने क्या बताया था अभी, जो भी आपकी संख्या दी रहे उनमें उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंडों की सबसे छोटी घात, सबसे छोटी घात। अब यहां देखिए दोनों में जो कॉमन है, उभयनिष्ठ बोलते हैं उसे हिंदी में, जो कॉमन है ऊपर थ्री है नीचे है नहीं है, तो दोनों में थ्री उभयनिष्ठ नहीं है। फिर क्या है? टू और यहां पे टू, तो दोनों में उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ जो संख्या आई है वो कितनी आई बच्चों? टू। अब डेफिनेशन में देखिए सबसे पहले कॉमन देखनी है और उसके बाद में गुणनखंड की सबसे छोटी घात का गुणनफल, सबसे छोटी घात का गुणनफल। अब यहां पे एक ही घात, एक ही संख्या ये वो भी टू, तो इसमें सबसे छोटी घात ये फोर है और ये कितना बच्चों? टू, तो इसका मतलब एचसीएफ आ गया टू की पावर टू। ये आपका क्या हो गया आंसर। और टू की पावर टू का मतलब कितना आ गया? फोर।
तो इस तरीका से आप करोगे तो बहुत जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। और अभी आप देखना एचसीएफ और एलसीएम के अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम लाएँगे और वहाँ पे देखना आपको ये ये जो डेफिनेशन मैंने आपको समझाई है, यही काम आने वाली है। तो अपने दिमाग में भर लीजिए, तीन चार बार रिवाइज करिए, क्या करना है? एचसीएफ के लिए क्या लेना है? सबसे छोटी घात, उभयनिष्ठ जो अभाज्य गुणनखंड आया, अभाज्य जो गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड ये होता है बच्चों जो हम निकालते हैं। और इसमें क्या देखना है आपको? कॉमन, और जो कॉमन आएगा उसकी कौन सी घात लेनी है? सबसे छोटी। तो क्या लेनी है? सबसे छोटी। तो अपने लैंग्वेज में या बार बार दो तीन बार रिवाइज करिए। एचसीएफ में क्या होता है बच्चों? सबसे छोटी घात। क्या होता है? सबसे छोटी। इसी प्रकार अब बात करते हैं हम एलसीएम की। तो एलसीएम में भी क्या करना है हमें, क्या करना है? ऐसी संख्या मिलेंगी आपको और उनको किसमें लिखना है? फैक्टर में लिखना है, अभाज्य गुणनखंड में लिखना है। और उसमें क्या करना है आपको? सबसे बड़ी घात, सबसे बड़ी घात का गुणनखंड, सबसे बड़ी घात का गुणनखंड। और उसके बाद में इसमें एक और होता संबंध, प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड, मतलब जो कॉमन है उसमें तो सबसे बड़ी घात लेनी है और बाकी बचा कुचा सब आता है इसमें। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हम लेते हैं 22 एंड चलिए 24, इन दोनों का हमें क्या निकालना है? एलसीएम। तो यहाँ पे 22 is equal to two into कितना आ गया? 11, और 24 का क्या आ गया? 2 into two into two into कितना आएगा बच्चों? 3। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस। इसमें कितनी घातें हैं? इस पे एक घात, इस पे कितनी घातें हैं? एक, और इसका मतलब एक घात है, हम लिखते भी नहीं है तो आपको समझाने के लिए लिख दिया है। और यहाँ पे टू कितनी बार आया बच्चों? तीन बार, टू की पावर थ्री इंटू थ्री। अब यहाँ पे हम क्या निकालेंगे? क्या निकालेंगे? एलसीएम। एलसीएम, एलसीएम अभी देखिए सामने लिखा हुआ है, जो प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनखंड और संख्याओं में संबंध, संबद्ध, संबद्ध प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड, मतलब जितने भी प्रत्येक की बात कर रहा है वो किसकी बात कर रहा है? प्रत्येक। इसमें क्या कोई भी छूटना नहीं चाहिए। सबसे पहले हमें क्या देखना है? कॉमन देखना है। तो कॉमन में देखिए टू है, और टू में भी क्या लिखा हुआ है? सबसे बड़ी घात, सबसे बड़ी घात। तो दो की घात एक और दो की घात तीन, तो यहाँ पे आएगा बच्चों दो की घात तीन, क्योंकि इसमें कहा है उसने आपको जो कॉमन है उसमें से क्या लेना, बड़ी घात, और बचे कुचे सब आते हैं इसमें, क्योंकि वो कह रहा है संबद्ध, संबद्ध मतलब कोई भी छूटना नहीं चाहिए। टू की पावर थ्री और यहाँ पे इन दोनों में से कॉमन आ गया, यहाँ पे कितना बच रहा है बच्चों? थ्री और ऊपर वाले में कितना बच रहा है? इलेवन। तो यहाँ पे क्या आ गया आंसर? टू की पावर थ्री का मतलब क्या हो गया? एट और ग्यारह तिया कितना होता है? तैतीस, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस और दो कितना हो गया? छब्बीस। तो एलसीएम आपका आ गया दो सौ चौसठ। तो हमने क्या सीखा? एचसीएफ एलसीएम सभी को आते होंगे। हमने क्या सीखा कि जब हम एचसीएफ निकालेंगे, क्या करेंगे? जब हम एचसीएफ निकालेंगे तो हमें क्या करना है, जो हमारे कॉमन जो गुणनखंड आए हैं, अभाज्य गुणन, उनमें हमें छोटी घात वाला लेना है। कौन सा लेना है? छोटी घात। और जब एलसीएम निकालेंगे तो हमें क्या करना है? बड़ी घात वाला लेना है। और बचे कुचे सब सारे जो अभाज्य गुणनखंड है वो आने हैं। बड़ी घात तो लेनी है, साथ में जो बचे हुए हैं वो भी आने हैं। तो यहाँ पे इन दोनों में से देखिए बच्चों, बड़ी घात कितनी थी? टू की पावर थ्री, और इसमें ये बच गया, इसमें ये बच गया, उन दोनों की भी क्या होती है? मल्टीप्लाई। तो बच्चों याद रहेगी, एचसीएफ में क्या लेना है? सबसे छोटी घात, जो कॉमन आपके क्या रहेंगे? अभाज्य गुणनखंड, उनमें हमें छोटी घात वाला लेना है। इसमें क्या लेना है? बड़ी घात वाले लेने हैं और बचे हुए सारे लेने हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट एक इसमें सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है ये एलसीएम और एचसीएफ का ही है, और इससे बार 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 आपके बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है। अब देखिए क्या क्वेश्चन बनता है, तो आपको इसमें क्या रहेगा, दो संख्या दी रहेंगी। कितनी संख्या दी रहेंगी बच्चों? दो। अब दो संख्या देके आपको उसमें एलसीएम दिया रहेगा तो एचसीएफ पूछेगा, एचसीएफ दिया रहेगा तो एलसीएम, या फिर एलसीएम एचसीएफ दे रखे होंगे तो एक संख्या दे रखा होगा, दूसरी संख्या आपको निकालनी है। तो यहां से फॉर्मूला बनता है, माना दो दो धनात्मक धनात्मक कैसी होनी चाहिए? धनात्मक संख्याएं ए तथा बी है। तो हमने अपने पास से दो धनात्मक संख्या ए और बी मान ली। जब दो आपके पास संख्या है तो आप एलसीएम भी निकाल सकते हो और एचसीएफ भी निकाल सकते हो। तब यहां पे एक फॉर्मूला बनता है, एलसीएम किसका? ए और बी का इंटू एचसीएफ ए और बी is equal to इन दोनों संख्याओं का गुणनफल A into B, A into B. कहने का मतलब दो संख्याएँ हैं, उन संख्याओं का जो गुणनफल होता है, उन संख्याओं का जो गुणनफल वो उनके एलसीएम और एचसीएफ के गुणनफल के क्या होता है? बराबर होता है। दोनों के गुणनफल के क्या होता है? बराबर। ठीक है बच्चों, क्या है? दो संख्याओं का एलसीएम गुणा HCF is equal to A गुणा बी। इसको हम ऐसे भी लिख देते हैं, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या इज इक्वल टू उनका एलसीएम गुणा एचसीएफ। बात एक ही है, बात बच्चों एक ही है। अब बात करें हम, अब ये सभी को पता है एलसीएम का मतलब क्या होता है, एचसीएफ का मतलब क्या होता है। एलसीएम का मतलब होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल और एचसीएफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। चलिए मैं इसे बताई, एलसीएम। दूसरा बात करें हम एचसीएफ। एलसीएम और एचसीएफ अभी हमने डेफिनेशन से बता दिया आपको, ठीक है। अब हम बात करते हैं इनके नाम से, ये एलसीएम का मतलब क्या होता है। एल से बनता है लिस्ट कॉमन, एम से बनता मल्टीपल। अब ये जो मल्टीपल है और इसमें देखना एच से बनता हाईएस्ट, हाईएस्ट कॉमन, एफ से बनता है बच्चों फैक्टर। ये जो फैक्टर होता है इसको हिंदी में बोलते हैं गुणन खंड और इसको बोलते हैं मल्टीपल को गुणज। कॉमन सभी जानते हैं, उभयनिष्ठ। लिस्ट माने क्या होता है?
लिस्ट माने होता सबसे छोटा, सबसे छोटा, हाईएस्ट सबसे बड़ा। अब यहाँ पे देखिए बच्चों, एलसीएम का मतलब हो गया least common, least common multiple. Multiple को क्या बोलते हैं? गुणज। और एचसीएफ का मतलब हाईएस्ट, सबसे बड़ा, कॉमन फैक्टर, फैक्टर का मतलब गुणनखंड। अब यहाँ पे दो वर्ड आ रहे हैं, एक मल्टीपल और एक फैक्टर। अब दोनों में अंतर होता है, दोनों में अंतर होता है। यदि आपने मेरी नंबर सिस्टम की वीडियो देखी होगी तो वहाँ पे मैंने दोनों को डिफाइन कर रखा है, कौन क्या होता है, और नहीं भी देखी तो अब देखिए यहाँ पे, जैसे कि मैं एग्जाम्पल के तौर पे दो नंबर लेता हूं, या पहले मैं आपको गुणज और गुणनखंड बता देता हूं। जैसे कि सिक्स है, सिक्स में डिवाइड वन से होगा, टू से होगा, थ्री से होगा और खुद सिक्स से होगा। तो सिक्स में भाग जाने वाले या सिक्स को भाग देने वाले जो हमारी संख्याएँ वन, टू, थ्री और सिक्स होती है। तो यहाँ पे ये जो सिक्स के फैक्टर बोलेंगे इन्हें, सिक्स के फैक्टर या गुणन खंड, तो क्या आएँगे? वन, टू और थ्री और सिक्स, थ्री और सिक्स। किसी भी संख्या में यदि किसी संख्या से भाग जाता है तो भाग देने वाली जो संख्या है उस संख्या की क्या कहलाती है? गुणन खंड। तो सिक्स के गुणनखंड हो गए। इसके बाद में बात करते हैं हम सिक्स के गुणज। ये तो आपके फैक्टर हो गए। तो फैक्टर किसी भी संख्या का गुणनखंड कभी भी उस संख्या से बड़ा नहीं हो सकता, या तो उसके बराबर होता है या उससे कैसा होता है, छोटा। ठीक है बच्चों, अब बात करते हैं सिक्स के गुणज। सिक्स के गुणज में क्या होता है, सिक्स का टेबल पढ़ते चले जाइए, six, twelve, eighteen, twenty four, thirty, ये कभी खत्म नहीं होने वाला। जो हमारे गुणनखंड है, एक नंबर में आया था, ठीक है, और अब थोड़ा ध्यान से, किसी भी संख्या के गुणनखंड सीमित हो सकते हैं, सीमित का मतलब फिक्स होते हैं, लेकिन किसी भी संख्या के, किसी भी संख्या के गुणज सीमित नहीं होते, सीमित नहीं होते, ठीक है, ये कभी खत्म नहीं होते, तो इनको बोलते हैं हम अपरिमित। क्या बोलते हैं? अपरिमित। और ये क्या होते हैं हमारे? परिमित। ये फिक्स होते हैं और ये गुणज कभी फिक्स नहीं होते, कभी खत्म नहीं होते ये। तो यहाँ तक बताइए बच्चों, गुणन खंड और गुणज में डिफरेंस पता चल गई होगी आपको। और एक बात का ध्यान रखना, गुणन खंड कभी भी संख्या, जिस संख्या के निकाला जाता उससे कभी भी ज़्यादा नहीं होता। और गुणज कभी भी उस संख्या से छोटा नहीं होता है, या तो उसके बराबर या उससे कैसा होता है, बड़ा। इसमें या तो उसके बराबर या उससे छोटा। तो दोनों में डिफरेंस आपके सामने है। अब बात करते ये जो इनकी जो ये जो डेफिनेशन या डेफिनेशन समझिए या इन एलसीएम का और एचसीएफ के वर्ड का मतलब देखिए। अब यहाँ से हम कैसे एलसीएम और एचसीएफ निकालेंगे? देखिए, चलो यहीं से स्टार्ट करते हैं। सिक्स के गुणज हो गए। अब आपको सिक्स और एट, सिक्स और एट दोनों का आपको क्या निकालना है? एलसीएम। क्या निकालना है बच्चों? एलसीएम। तो एट के गुणज निकालना पड़ेगा। क्यों? गुणज को ही क्या बोलते हैं? मल्टीपल। उसने कहा है दोनों का ऐसा मल्टीपल जो सबसे छोटा हो, जो सबसे छोटा हो और कैसा होना चाहिए बच्चों? कॉमन। तो सिक्स के आपके सामने, अब किसके? एट के। एट, अगला कितना आएगा? सोलह, फिर ट्वेंटी फोर, फिर कितना आएगा? थर्टी टू, फिर फोर्टी, और ये भी कभी खत्म नहीं होने वाला, कभी खत्म नहीं होने वाला। लेकिन एलसीएम की डेफिनेशन ये कहती है least common multiple, least common multiple, दोनों में जो सबसे छोटा मल्टीपल कॉमन, मल्टीपल जो कॉमन है गुणज, तो दोनों में क्या है? एट ऊपर नहीं है, ट्वेल्व नीचे नहीं है, एटीन नहीं है, दोनों में क्या कॉमन है बच्चों? दोनों में कॉमन क्या है? देखिए सबसे छोटा दोनों में कॉमन क्या है? ट्वेंटी फोर। क्या है? ट्वेंटी फोर। तो आपका जो एलसीएम है, आपका जो एलसीएम सिक्स और एट का, सिक्स और एट का कितना आ गया? Twenty four. अब आपको अभाज्य गुणनखंड से भी बता दिया और इसके नाम लिस्ट कॉमन मल्टीपल से भी बता दिया, क्योंकि हमें किसी भी क्वेश्चन में किसी भी मेथड की जरूरत पड़ जाती है। अब बात करें एलसीएम आ गया, अब हमें क्या निकालना है? क्या निकालना है? HCF, highest common factor. अब यहाँ पे देखिए फैक्टर में सिक्स के ये हो गए, हमें किसके निकालने हैं? एट के, एट के फैक्टर। तो एट के फैक्टर क्या आएँगे? एट में किस किस से डिवाइड जाएगा? वन से भी जाएगा, टू से भी जाएगा, फिर किससे? फोर से, और फिर किससे? एट से। तो दोनों में, दोनों में बच्चों हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है। तो दोनों में देखिए वन, तो वन तो बाद की बात है, टू दोनों में है, थ्री इधर है इधर नहीं है, सिक्स है ही नहीं। तो दोनों में क्या कॉमन है? तो एचसीएफ हमारा सिक्स और एट का, सिक्स और एट का कितना आ गया बच्चों? टू। क्योंकि एचसीएफ की कंडीशन क्या होती है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो एचसीएफ के लिए हमें फैक्टर निकालने पड़ते हैं और एलसीएम के लिए हमें क्या निकालने पड़ते हैं? गुणज। ठीक है बच्चों, अब एक क्वेश्चन मैं अपने पास से लेता हूं। नेक्स्ट एग्जाम्पल, यदि एलसीएम 44, 44 और 11, 44, ये ये तो आसान हो जाएगा। ठीक है, और यदि नहीं आपको फाइंड करना है एलसीएम इतना, तो आपके पास में दो संख्याएं हैं, कितनी कितनी, एक चवालीस और एक कितना चौदह है, इनका आपको एलसीएम निकालना है। ठीक है, और ये देखिए निकालने को तो हम वैसे भी निकाल देंगे, लेकिन मेथड से। और यदि कब, जब इनका एचसीएफ दिया हो, एचसीएफ कितना है टू, एचसीएफ कितना है टू, क्योंकि हमने अभी फॉर्मूला लिखवाया था ये वाला, हमें ये यूज करना है। तो फॉर्मूला क्या था, एलसीएम गुणा एचसीएफ इज इक्वल टू दोनों संख्याओं का क्या गुणनफल, दोनों संख्याओं का बच्चों क्या है गुणनफल। तो अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में आपको एलसीएम दे रखा है, तो यहाँ पे देखिए सॉल्यूशन कैसे करते हैं। अब ये बिल्कुल आसान है, इसे तो आप नॉर्मली एलसीएम तो वैसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन हमें फॉर्मूला से निकालना है। तो देखिए बच्चों सॉल्यूशन क्या है, हमें एचसीएफ और मतलब एचसीएफ दे रखा है, एलसीएम निकालना है। तो जो संख्या दी रहती है वो ए बराबर कितना 44, दूसरी संख्या बी बराबर कितना 14। अब यहाँ पे एचसीएफ दे रखा है, एलसीएम निकालना है, क्योंकि एचसीएफ गुणा एलसीएम अभी पढ़ा था हमने, दोनों संख्याओं का क्या होता है? गुणनफल। तो अब इसमें कुछ फैक्टर वैक्टर करने की कोई ज़रूरत नहीं होती इस फॉर्मूले से। तो एचसीएफ हमें कितना दे रखा है? दो। एलसीएम हमको निकालना है और यहाँ पे ए का मान 44 और बी का मान कितना है? और एलसीएम इज इक्वल टू तो 44 या यहीं पे टू डिवाइड में पहुंचेगा, इसे काट दीजिए। कितनी बार जाएगा? सेवन बार। तो सेवन की मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें। सात चौक अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस और दो कितना हो जाएगा? तीस। तो आपका एलसीएम देखिए बिना फैक्टर के ये हुए भी निकल गया। किसकी हेल्प से? इस फॉर्मूले की हेल्प से। तो आपको फॉर्मूला याद रखना है एचसीएफ गुणा एलसीएम इज इक्वल टू दोनों संख्याओं का क्या होता है बच्चों? गुणन, क्या होता है? गुणन फल। ठीक है? तो आज की क्लास में हमने देखिए जो आपका पहले चैप्टर मतलब पहले चैप्टर की पहली एक्सरसाइज में जो भी कॉन्सेप्ट या बेसिक कुछ भी यूज होगा वो सारा हमने डिस्कस कर लिया है। और हल्के लेवल पे नहीं, हमने एलसीएम और एचसीएफ उस इस मेथड से निकालना या सिक्स सेवन एट में आपने सीखा है, लेकिन उस बात पे जरूर ध्यान देना। एचसीएफ में क्या करना है, कॉमन फैक्टर की, कॉमन जो फैक्टर होंगे उनकी कौन सी घात लेनी है बच्चों? छोटी घात। दो तीन बार जरूर रिपीट करिए, कौन सी घात लेनी है? छोटी। एलसीएम में कौन सी घात लेनी है? बड़ी घात। जब ये आपके एनसीईआरटी बुक के मैं क्वेश्चन लगवा दूँगा, उसके बाद में मैं अपने पास से कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चन लूँगा एलसीएम और एचसीएफ के, तब देखना जो ये आपको कंडीशन बताई जा रही है इसी का यूज होने वाला है। यदि आप इसे नहीं समझ पाए तो वो क्वेश्चन आप नहीं कर सकते। ठीक है बच्चों, और आपके लिए ये क्लास या आगे आने वाली क्लास बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और कंटिन्यू क्लास में बने रहिए। कंटिन्यू, यदि आप कंटिन्यू क्लास में बने रहोगे तो मैं गारंटी देता हूँ, गारंटी देता हूँ आपके 95 प्लस मार्क्स बोर्ड के एग्जाम में आने से कोई नहीं रोक सकता। और हर साल हमारे द्वारा पढ़ाए हुए बच्चों के 97, 98, 99 और अब की बार एक बच्चे के 100 मार्क्स भी आए हैं। वो टीचर भी मैथमेटिक्स के हमारे ही हमारे ही O2ndigital education channel पे पढ़ाते हैं मैथमेटिक्स। उनके द्वारा पढ़ाए हुए बच्चे के 100 में से 100 मार्क्स भी आए हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि एक टीचर का मेन रोल होता है, ठीक है, बच्चे का टीचर से भी ज्यादा मेन रोल होता है। यदि बच्चे ही नहीं पढ़ेंगे तो कहां से टीचर पढ़ा देगा। तो आप मेहनत करिए, कंटिन्यू हमारे चैनल से जुड़े रहिए, डेली की जो क्लास आती है उन्हें लीजिए, ठीक है बच्चों, और इसी तरीका से हमारे चैनल पर बने रहिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए और अपने जो भी मिलने वाले या आपके जो फ्रेंड है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।